Hi everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ tadka Chatni की रेसिपी, जिसे बनाने के लिए हमने ये कुछ सामग्री ली है, जिसमें है मेरे पास ये मिर्च और लहसुन, चना जो है भुना हुआ, दही और आइस क्यूब्स, ये है कुछ अदरक के टुकड़े और साथ में ये आधा हरा धनिया और आधा पुदीना। अब हम सबको लेंगे और एक मिक्सी के बड़े जार में डालेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सारी चीज़ें ले ली थी। तो जितने मैं ये चटनी की सारी सामग्री को इस मिक्सी के जार में डालती हूँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो आज पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा लें, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से पहले मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें जिसमें था हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, लहसुन, भुना हुआ चना, अदरक के टुकड़े और साथ में दही और आइस क्यूब्स, तो ये सारी मैंने इस जार में डाल दी। और अब इसमें डालेंगे मेन चीज़ जो है नमक, जिसके बिना चटनी का स्वाद अधूरा है। तो अब इसमें स्वाद के अनुसार डाल देंगे हम नमक और साथ में डालेंगे इसमें कुछ साबुत मसाले, जैसे कि ये डाल दिया मैंने साबुत जीरा, और इसका स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें डाल देंगे हम सौंफ और साथ में थोड़ा सा साबुत धनिया। और अब जो हमारे पास दो तीन आइस क्यूब्स और बची हैं उन्हें भी साथ में डाल देंगे और अब इसका कवर करके इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, जितने मैं पेस्ट तैयार करती हूँ, अगर आपको वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लग रही है और आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो आपसे बात करते हुए हमारी ये चटनी बन चुकी है तैयार। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ एक बाउल में और फिर इसका तैयार करेंगे हम तड़का। तो आप लोगों को दिख रहा है ना ये किस तरह से चटनी बनके एकदम तैयार हो गई है। इतनी ये ग्रीन ग्रीन है, एकदम हरी हरी बनी है। अब जब हम इसमें तड़का देंगे तो इसका स्वाद और भी डबल हो जाएगा। चाहे तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन आज मैं शेयर कर रही हूँ तड़के वाली चटनी। तो फ्रेंड्स, इस तड़के वाली चटनी को आप चाहें तो इडली के साथ, पराठे के साथ, राइस के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर घर में कोई सब्जी ना हो तो ये तड़के वाली चटनी के साथ आप थोड़ी सी दही लें तो सब्जी की ज़रूरत भी आपको फील नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, एक बार ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो अब इसका हम तड़का तैयार करते हैं। तो तड़का तैयार करने के लिए गैस पे रख देंगे हम एक कोई भी तड़का पैन या कढ़ाई। तो ये मैंने रख दिया एक छोटी कढ़ाई और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। अब ये मस्टर्ड ऑयल हो गया अच्छे से गर्म। तो इसमें डालेंगे हम थोड़ी से राई के दाने, कश्मीरी लाल मिर्च साबुत वाली, और अब हम गैस को कर देंगे बंद और इन्हें अच्छे से चलाते रहेंगे, जिससे कि हमारा तड़का जल ना जाए। इस टाइम हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है और चीज़ें भी अच्छे से भुन गई हैं, तो हमारा तड़का बन के हो गया तैयार। अब इस तड़के को हम डाल देंगे अपनी हरी चटनी के ऊपर। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी ये हरी चटनी तड़के वाली बन के हो जाती है एकदम तैयार, जिसे आप अपनी पसंद की किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो आज की ये तड़के वाली चटनी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स, मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी अगली वीडियो। तो bye bye, see you, take care, enjoy Geeta Singh recipes. Thanks for watching.